हेलो बच्चों, जय हिंद। आज हम हमारा आज का लेक्चर होगा बच्चों kharasch effect और peroxide effect. पिछले लेक्चर नंबर वन में हमने देखा था बच्चों Markovnikov's Rule और उसका कहाँ कहाँ एप्लीकेशन होता है। आज हम पढ़ने वाले हैं बच्चों kharasch effect या peroxide effect क्या होता है उसके बारे में हम जानेंगे और इसके एप्लीकेशन को भी देखेंगे बच्चों। तो चलिए बच्चों आज का वीडियो शुरू करते हैं और कॉपी पेंसिल लेकर के आप बैठ जाइए, ठीक। चलिए बच्चों, kharasch effect क्या है, पहले तो हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट को देखें बच्चों, आखिर kharasch effect लगता किसमें है। तो ध्यान रहे बच्चों, kharasch effect पहली बात तो अनसेचुरेटेड, अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, हाइड्रोकार्बन जो कि बच्चों unsymmetrical होते हैं, याद है ना, unsymmetrical, जैसे unsymmetrical बच्चों alkene में ही लगता है। तो unsymmetrical का मतलब होता है बच्चों डबली बॉन्डेड कार्बन के अगल बगल अलग अलग ग्रुप या एटम लगे हो, मतलब नंबर ऑफ हाइड्रोजन बच्चों अलग अलग होती है, किसी में कम होती है किसी में अधिक। अगर दोनों बराबर हैं तो बच्चों हाइड्रोजन दोनों डबली बॉन्डेड पर दोनों बराबर हैं तो उसे कहेंगे बच्चों सिमेट्रिकल। तो सिमेट्रिकल और unsymmetrical नेक्स्ट वीडियो में जो बच्चे नहीं देखे हैं उसको देख लीजिएगा, तो उसमें आपको कंफर्म हो जाएगा बच्चों। तो यहाँ पर पहली बात तो ये हो गई बच्चों, और दूसरी बात ये है कि ये केवल और केवल HBr में अप्लीकेबल होता है बच्चों, HBr में अप्लाइड होता है। सवाल यहाँ पर आगे है बच्चों कि एच एफ में, ई एच सी एल में और एच आई में अप्लीकेबल क्यों नहीं होता, इसमें हम नहीं लगा सकते हैं। जबकि ये तो बच्चों ध्यान रहे, ये जो, अ, ई एच एफ होता है ये इतना छोटा होता है बच्चों, इसकी बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी बहुत अधिक होती है। ये तो आपके peroxide effect की बात ही छोड़िए, Markovnikov's Rule में भी अप्लीकेबल नहीं था बच्चों, ये इतना ज़्यादा। तो सवाल अभी आपके सामने रहेगा बच्चों कि आखिर इसमें अप्लीकेबल क्यों नहीं है, केवल इसी में अप्लाइड होता है। तो आगे हम आपको बताएंगे। तीसरी बात यह है बच्चों, इसमें प्रेजेंस होता है, प्रेजेंस ऑफ peroxide. कोई भी peroxide ले लो बच्चों, जैसे हाइड्रोजन peroxide, ठीक है, C six H five C double bond O O O और सी डबल बॉन्ड ओ और आपका सी सिक्स एच फाइव, इसे कहते हैं बच्चों बेंजोइल peroxide. तो कोई भी peroxide बच्चों आप ले लीजिएगा तो ये peroxide के प्रेजेंस में होता है। और तीसरी बात यह है बच्चों, इसमें ये इसकी मैकेनिज्म जो होती है बच्चों वो फ्री रेडिकल होती है। इसकी जो मैकेनिज्म होती है बच्चों, मैकेनिज्म वो free radical, free radical Addition reaction देती है बच्चों। क्यों? हमने आपको नेक्स्ट वीडियो में बताया था बच्चों, जब कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड होते तो ये जो है हर समय ये एडिशन रिएक्शन ही देते हैं बच्चों। तो ये मैकेनिज्म इसकी फ्री रेडिकल बनेगी बच्चों। और जबकि Markovnikov's Rule में आपने देखा था बच्चों, उसमें कार्बोनियम आयन जनरेट होता है, इसमें जो है फ्री रेडिकल जनरेट होगा बच्चों। तो ये फ्री रेडिकल मैकेनिज्म है। दूसरी बात unsymmetrical alkene में लागू होता है बच्चों। और तीसरी बात केवल HBr के लिए एप्लीकेबल होता है। अब ये H F, H, H C I, H C L और एच आई बच्चों ये kharasch effect नहीं देते, ठीक है। और यहाँ पर बच्चों देखो जो मैकेनिज्म यहाँ पर पहले तो हम एक रिएक्शन देखेंगे बच्चों और दोनों के अनुसार देखेंगे, फिर इसके मैकेनिज्म पर आते हैं और फिर देखेंगे कि ये और ये क्यों नहीं देते हैं बच्चों। तो यहाँ पर बच्चे लोग देखें कि ये किस प्रकार से है। पहली बात तो बच्चों अप्लीकेबल होता है किस पर, unsymmetrical में। दूसरी बात केवल HBr से ही अप्लीकेबल होता है। और तीसरी बात यह है बच्चों peroxide के प्रेजेंस में होता है, इसीलिए बच्चों इसे peroxide effect कहते हैं। इसीलिए यहाँ पर देखो बच्चों peroxide effect है। अगर मार्कोनिकॉफ रिएक्शन में peroxide डाल दिया जाए बच्चों तो उसका उल्टा होता है। Markovnikov's Rule क्या था, unsymmetrical alkene में एच एक्स टाइप के रिएजेंट का हाइड नेगेटिव पार्ट उस कार्बन पर जाकर के जुड़ता है जहाँ पर हाइड्रोजन की संख्या बच्चों मिनिमम होती है, लेकिन यहाँ पर बच्चों उल्टा हो जाएगा, ठीक है। अब चूंकि ये उल्टा peroxide के कारण हो रहा है, ठीक है, इसीलिए इसे बच्चों peroxide effect कहते हैं। और इसे सबसे पहले खराश ने देखा था बच्चों, इसीलिए इसे kharasch effect के नाम पर भी जानते हैं। तो सवाल ये है, जरा हम देखते हैं बच्चों रिएक्शन को लेकर के और फिर चलते हैं कि किस प्रकार से होता है बच्चों। चलिए एक हम एग्जाम्पल ले रहे हैं बच्चों और फिर उसकी मैकेनिज्म पर आते हैं और फिर हम देखते हैं इसकी किस प्रकार से प्रोडक्ट बच्चों चेंज हो जाते हैं peroxide के प्रेजेंस में। तो चलिए हम शुरू करते हैं बच्चों। अगर मान लेते हैं एक unsymmetrical alkene, जैसे कोई बच्चा प्रोपीन ले लिया सी एच टू, ये क्या है बच्चों, प्रोपीन है, ये प्रोपीन है। अब अगर हमने बच्चों इसका HBr से रिएक्शन कराया, अब कुछ भी नहीं लिखे, कार्बन टेट्राक्लोराइड हो सकता है बच्चों या कुछ भी नहीं लिखा हो, तो प्रोडक्ट Markovnikov's Rule के अनुसार होगा। अर्थात यहाँ पर बच्चों नेगेटिव पार्ट इस कार्बन पर जाकर जुड़ेगा, ठीक है, तब हमारा जो डिजायर प्रोडक्ट बनेगा बच्चों C H three C H B R और यहाँ पर सी एच थ्री, ये बना बच्चों टू ब्रोमो, टू ब्रोमो, दो लगा है प्रोपेन बच्चों, प्रोप लिखेंगे, सिंगल बॉन्ड है तो एन लिखेंगे। ये तो बच्चों मार्कोनिकॉफ के अनुसार रहा, मार्कोनिकॉफ के अनुसार रहा जब हमने कोई रीएजेंट नहीं लिया बच्चों। लेकिन अगर इसी रिएक्शन बच्चों, इसी रिएक्शन में कोई peroxide का प्रेजेंस हो, peroxide, तो peroxide बच्चों कोई भी ले सकते हैं, अभी हमने जो बताया था, तो इसका उल्टा रिएक्शन होता है बच्चों, सी एच थ्री और सी एच टू और C H two B R बनेगा। मतलब जो HBr है बच्चों इसका नेगेटिव पार्ट आकर के इस कार्बन जुड़ेगा जिस पर हाइड्रोजन बच्चों अधिक है, दो है। ध्यान रहे बच्चों, बहुत कहेंगे यहाँ हाइड्रोजन जोड़ेंगे, ऐसा नहीं बच्चों, बॉन्ड ये टूट रहा है, इनकी इनकी बैलेंस फ्री हो रही है, इसकी बैलेंस फ्री नहीं हो रहा। तो यहाँ पर बच्चों बना आपका one bromo, one bromopropane बना। तो सवाल ये है बच्चों, यहाँ तो मैकेनिज्म बच्चे लोग देखे थे, यहाँ ये किस प्रकार से बन गया और क्यों यही बन रहा है, ये क्यों नहीं बना, ठीक है, इसका मैकेनिज्म में साफ हो जाएगा। और क्यों बच्चों HBr ही देता है और कोई भी एच एक्स टाइप का रिएजेंट इससे क्यों नहीं करता है। मतलब एसिड हैलाइड जो होते हैं बच्चों, एसिड हैलाइड HCl है, HF है, HI है, ठीक है, ये वही केवल HBr ही देता है बच्चों। ये इन्होंने किया क्या था बच्चों, खरास ने एक्सपेरिमेंटली HF से रिएक्शन कराया, नहीं हुआ, ये Cl से रिएक्शन की नहीं हुआ, HBr से रिएक्शन कराया, हो गया, और HI से रिएक्शन कराया तो भी नहीं हुआ। तो सवाल उठता है बच्चों क्यों। अब जरा देखिए बच्चों, तो हम आते हैं बच्चों इसके मैकेनिज्म पर और फिर देखते हैं कि ये प्रोडक्ट कैसे बच्चों बदल रहा है। चलिए, तो मैकेनिज्म ऑफ रिएक्शन देखो बच्चों, ध्यान से देखना बच्चों। अब हम पढ़ने वाले हैं मैकेनिज्म ऑफ रिएक्शन बच्चों, मैकेनिज्म ऑफ रिएक्शन बच्चों, kharasch effect की मैकेनिज्म क्या होती है। पहले उसी जो पिछला है propene का बच्चों, पहले होता क्या है, जो हमने बेंजीन PEROXide लिया, मान लो बच्चों बेंजीन PEROXide आपने उसमें प्रेजेंस रखा है, तो ये बेंजीन PEROXide है बच्चों। और सभी बच्चे सोच रहे होंगे कि सर ये बे-, ये PEROXide ही क्यों है। तो एक चीज़ का हम इंश्योर कर दें बच्चों, अगर ऑक्सीजन और ऑक्सीजन सिंगल बॉन्ड होता है तो इसी बॉन्ड को हम कहते हैं बच्चों PEROXide बॉन्ड। और सभी बच्चों के पता है कि PEROXide बॉन्ड बच्चों, ये यहाँ पर जो बॉन्ड होता है इसकी ऑक्सीडेशन नंबर बच्चों माइनस वन होती है। तो अगर ऑक्सीडेशन नंबर ऑक्सीजन के बच्चों माइनस है तो PEROXide बॉन्ड अवश्य बनाएगी, जो किसी भी PEROXide में बच्चों इसी तरह से बॉन्ड पाया जाता है। अब इसमें हर समय PEROXide बच्चों ये बहुत वीकली बॉन्डेड होता है बच्चों, ये बहुत ही ज़्यादा वीक बॉन्ड होता है। और दूसरी बात, ये हर समय बच्चों होमोलाइसिस से टूटता है। इसमें होगा बच्चों होमोलाइसिस। होमोलाइसिस क्या होता है बच्चों, जब शेयर्ड पेयर्ड इलेक्ट्रॉन जो यहाँ पर हैं बच्चों दोनों इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं। ये अपना इलेक्ट्रॉन ले लिया बच्चों और ये अपना इलेक्ट्रॉन ले लिया, ये देखो। अब इसके बाद फ्री रेडिकल जनरेट हो जाते हैं। होमोलिसिस के अंतर्गत क्या प्रोडक्ट बनता है बच्चों, फ्री रेडिकल। तो यहाँ पर जो बनेगा C six H five C double bond O और यहाँ पर बच्चों ओ, इसकी दो यूनिट तैयार हो गई। अब ये बच्चों हाईली अनस्टेबल है, अनस्टेबल है। ऐसा मैंने क्यों बोला, क्योंकि इस ऑक्सीजन पर बच्चों अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। अब इसकी टेंडेंसी होती है पेयरिंग करने की, इसलिए अगर आप ध्यान दीजिए बच्चों तो सी सिक्स एच फाइव और सी डबल बॉन्ड ओ और ओ, ये फ्री रेडिकल है बच्चों। अब इसको अगर एक इलेक्ट्रॉन मिल जाता है बच्चों तो ये कार्बन डाइऑक्साइड के रूप में निकल जाती है। चूँकि बच्चों यहाँ पर एंट्रोपी इसकी सपोर्ट करती है, हर समय बच्चों गैसों की एंट्रोपी पॉजिटिव होती है और पॉजिटिव हर समय स्पॉन्टेनियस प्रोसेस को दिखाता है, मतलब ये प्रोसेस खुद होता है। तो बच्चों चूँकि यहाँ पर जो है एंट्रोपी इसको सपोर्ट भी कर रही है, अगर इसको एक इलेक्ट्रॉन मिले बच्चों तो ये बॉन्ड यहाँ बना लेगा और फिर ये बदल जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड में। होता यही है बच्चों, यहाँ पर भी फ्री रेडिकल होता है, इस तरह से इसको मिल गया और ये बच्चों यहाँ से बॉन्ड टूट जाता है और बनता है बच्चों कार्बन डाइऑक्साइड सी सिक्स एच फाइव, ये फ्री रेडिकल बन गया बच्चों। इसे बेंजीन फ्री रेडिकल कहते हैं बच्चों, बेंजीन फ्री रेडिकल कहते हैं बच्चों। अब ये बेंजीन फ्री रेडिकल को अगर एक इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत है बच्चों, ये हाईली अनस्टेबल होता है। ये करता क्या है बच्चों, अब सी सिक्स एच फाइव ये फ्री रेडिकल, अब जो HBr का बॉन्ड है बच्चों ये होमोलाइसिस से तोड़ता है, होमोलाइसिस करेगा। ध्यान है बच्चों, free radical always generate free radical. जो फ्री रेडिकल होते हैं बच्चों वो हर समय फ्री रेडिकल ही जनरेट करेंगे, ये रूल याद रखिएगा, free radical always generate free radical बच्चों। अब यहाँ पर होगा क्या, अब फ्री रेडिकल जनरेट हो जाएंगे, ये बी आर है बच्चों, यहाँ पर होमोलिसिस होगा, क्योंकि जो जैसा होता है बच्चों वैसे तोड़ता है। अगर ये फ्री रेडिकल है तो फ्री रेडिकल तोड़ेगा, मतलब फ्री रेडिकल ही जनरेट करेगा। तो होता क्या है, इसके पास अपना एक इलेक्ट्रॉन आया, अब इससे बॉन्ड बना लेता है बच्चों, ये देखो ये बॉन्ड हो गया तैयार, और जैसे बॉन्ड तैयार हो गया सी सिक्स एच सिक्स, ये किस में कन्वर्ट हो गया बच्चों, बेंजीन में, और ब्रोमीन फ्री रेडिकल को मुक्त करता है। अब ये ब्रोमीन फ्री रेडिकल बच्चों अब propene पर जाकर के अटैक करेगा, जो डबली बॉन्डेड पाई है। तो ध्यान से देखना बच्चों, सी एच टू और C H double bond C H two, इसके ऊपर बच्चों अब ब्रोमीन फ्री रेडिकल अटैक करता है। अब इसको बच्चों दो तरह से तोड़ सकता है, सोचिए। अब सोचो कि अपने अपने इलेक्ट्रॉन को अलग करेंगे, चूँकि ब्रोमीन बच्चों एक फ्री रेडिकल है तो फ्री रेडिकल में ही पाई बॉन्ड को तोड़ेगा, ये तो पक्का है। तो मान लो बच्चों यहाँ भी जुड़ सकता है, यहाँ भी जुड़ सकता है, ठीक है। मान लीजिए आपका यहाँ जुड़ा बच्चों, इस कार्बन पर ब्रोमीन जुड़ा, तो बताओ क्या बनेगा, सी एच थ्री सी एच और यहाँ पर हो जाएगा बच्चों बी आर और ये सी एच टू इस पर है। इसे चूँकि प्राइमरी कार्बन है बच्चों, ये प्राइमरी कार्बन है और प्राइमरी कार्बन पर ब-, जो है यहाँ पर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, इसलिए इसे प्राइमरी फ्री रेडिकल या वन डिग्री फ्री रेडिकल कहेंगे बच्चों। और ये लेस स्टेबल होता है। एक चीज़ का मैं आपको बता दूं बच्चों, जो फ्री रेडिकल होते हैं, फ्री रेडिकल जो होते हैं बच्चों, टर्सरी सबसे ज़्यादा स्टेबल होता है, सेकेंडरी उससे कम और प्राइमरी सबसे कम होता है बच्चों। और नेक्स्ट टाइम पर हमने आपको बताया था जो जितना ज़्यादा स्टेबल होता है बच्चों उसका प्रोडक्ट उतना ही ज़्यादा होता है। ये फ्री रेडिकल तैयार हुआ और इसके बाद एक और फ्री रेडिकल तैयार होगा बच्चों, यहाँ पर सी एच थ्री और मान लिया ब्रोमीन वहाँ लगा बच्चों, तो यहाँ पर, अ, सी एच टू, ठीक है, और यहाँ पर अगर ब्रोमीन लग गया बच्चों तो या ये सेकेंडरी फ्री रेडिकल है जो कि ज़्यादा स्टेबल है बच्चों, जो ज़्यादा क्या है बोलो स्टेबल है। अब होता क्या है कि ये फ्री रेडिकल है बच्चों, फिर एक नई यूनिट के साथ अटैक होता है, मतलब इसमें HBr बच्चों एक नई यूनिट आती है, चूँकि इसको है इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत। अब ये इसको फिर तोड़ेगा बच्चों और वो भी होमोलाइसिस कंडीशन में ही तोड़ेगा।
अब होता क्या है, यहाँ पर ब्रोमीन फ्री रेडिकल जनरेट होगी बच्चों और हाइड्रोजन फ्री रेडिकल दोनों जनरेट हो रहे हैं। तो आप सोचेंगे कि ब्रोमीन फ्री रेडिकल को यहाँ भी जुड़ सकता है हाइड्रोजन, नहीं बच्चों, यहाँ पर हाइड्रोजन जो होता है वो, वो फ्री रेडिकल बहुत ज़्यादा अनस्टेबल होता है, उसको इलेक्ट्रॉन की बहुत ज़रूरत होती है। तो ये तुरंत यहाँ पर आकर के बच्चों बॉन्ड बनाने की कोशिश करता है। तो ये बनाता क्या है बच्चों, ये आपका बनाता है वो सी एच थ्री और यहाँ पर सी एच टू और C H two B R बना बच्चों। अब चूँकि ये, ये ज़्यादा स्टेबल होता है बच्चों, इसीलिए ये मेजर प्रोडक्ट हुआ। और अगर इस पर बच्चों ये फिर HBr पर अटैक करेगा, और चूँकि ये बच्चों फ्री रेडिकल है तो इसको फ्री रेडिकल में ही तोड़ेगा। अब हाइड्रोजन फ्री रेडिकल और ब्रोमीन फ्री रेडिकल जनरेट होंगे बच्चों। अब यहाँ पर ब्रोमीन फ्री रेडिकल भी पैदा हुआ है बच्चों, तो यहाँ पर होगा। अब ये हाइड्रोजन फ्री रेडिकल को ज़्यादा इलेक्ट्रॉन की जरूरत होती है, तुरंत यहाँ पर जुड़ेगा बच्चों और क्या बनाएगा, C H three C H, और यहाँ पर बच्चों बी आर पहले से ही था और यहाँ पर आपका सी एच थ्री होगा। चूँकि प्राइमरी से बना हुआ है बच्चों, इसलिए माइनर प्रोडक्ट होगा। मेजर प्रोडक्ट मार्कोनिकॉफ, ये peroxide effect का यही बन रहा था बच्चों। तो peroxide effect ये यहाँ पर अप्लीकेबल है, खरास ने एक्सपेरिमेंटली देखा था बच्चों, और इस प्रकार से मेजर प्रोडक्ट ये बनता है, ये नहीं बनता। क्यों? क्योंकि प्राइमरी फ्री रेडिकल है बच्चों, ये सेकेंडरी फ्री रेडिकल है, और सेकेंडरी से बना हुआ प्रोडक्ट जो है ज़्यादा मेजर प्रोडक्ट होता है, और ये अकॉर्डिंग टू Markovnikov's rule के अनुसार है। अब होता क्या है बच्चों, अब बच्चे ब्रोमीन फ्री रेडिकल और ब्रोमीन फ्री रेडिकल ये फिर कहीं दूसरी यूनिट पर, यहाँ पर भी आएगा बच्चों, ब्रोमीन फ्री रेडिकल यहाँ से भी जनरेट हो रहे हैं और वहाँ पे जनरेट, ये फिर किसी नई यूनिट पर अटैक कर देता है, ठीक है। मतलब कि आगे रिएक्शन को इसी यूनिट पर बच्चों देखो ये, ये फिर यहीं पर आकर के अटैक कर देता है और ये रिएक्शन कंटिन्यूअस चलती रहती है। लास्ट में बच्चों, लास्ट में जो टर्मिनेशन, मतलब जो फ्री रेडिकल बचे हुए हैं तो उसे कहते हैं बच्चों टर्मिनेशन, टर्मिनेशन स्टेप। और टर्मिनेशन स्टेप में जितने फ्री रेडिकल हैं, मतलब जब रिएक्शन समाप्त होती है बच्चों तो ये बदल जाता है ब्रोमीन बी आर टू में, ये टर्मिनेशन है बच्चों। तो यहाँ पर इसकी ज़रूरत नहीं है बच्चों। यहाँ पर आपने देखा कि हम आपको फिर से रिवाइज कर दे रहे हैं बच्चों Markovnikov's rule, और, और इसे ध्यान है बच्चों, इसे बहुत से टीचर इसको Anti markovnikov rule पढ़ाते हैं, दैट इज रॉन्ग, गलत है बच्चों। Anti markovnikov rule अलग है, peroxide effect अलग है, ठीक है, और मार्कोनिकॉफ अलग है। तो अभी तो हमने peroxide या kharasch effect को पढ़ा बच्चों। अब हम देखेंगे कि यहाँ पर बच्चों कि जो हमारा <clears throat> है वो unsymmetrical में लागू होता है, पहली बात। दूसरी बात बच्चों, इसमें प्रेजेंस ऑफ peroxide होती है, और तीसरी बात unsymmetrical alkene में होता है। चौथी बात क्या थी बच्चों, केवल HBr के लिए अप्लीकेबल होता है, बाकी के लिए नहीं। अब इसका रीजन देखो कि HBr, वैसे बच्चों HBr से ही क्यों लगता है और अन्य के लिए लागू क्यों नहीं होता। अब इसका रीजन देखो बच्चों, बड़ा इंटरेस्टेड है। तो चलिए हम शुरू करते हैं, ले लीजिए स्क्रीनशॉट, ले लो। चलो बच्चों, तो यहाँ पर आपने देखा मैकेनिज्म फ्री रेडिकल होती है बच्चों, क्योंकि इसमें फ्री रेडिकल जनरेट होते हैं। अगर आपसे कोई पूछा जाए बच्चों फ्री रेडिकल क्यों है, तो सभी बच्चों को पता है कि होमोलाइसिस कंडीशन में अगर कोई रिएक्शन बच्चों peroxide के प्रेजेंस में होती है तो हर समय फ्री रेडिकल बनते हैं, अर्थात उसमें होमोलाइसिस ही होता है, याद रखिएगा बच्चों, ठीक है। तो होमोलाइसिस का इसीलिए, जबकि वो वहाँ पर बच्चों ऐसा कुछ भी नहीं था, वहाँ पर कार्बोनियम आयन अर्थात Markovnikov's Rule में कार्बोनियम आयन जनरेट हो रहे थे बच्चों। तो चलिए हम देखते हैं। तो यहाँ पर बच्चों अगर आप एच एफ को देखो, ठीक है, और एच सी एल को देखो बच्चों, और HBr को देखो, और एच आई को देखो, तो जैसे जैसे हम इधर जा रहे हैं बच्चों, इसकी बॉन्ड लेंथ जो होती है, याद करो बच्चों, बॉन्ड लेंथ जो है वो इंक्रीज करती जाती है। कारण क्या है बच्चों, हाइड्रोजन तो वही चीज़ है सब में, लेकिन ऊपर से नीचे आने पर इसकी रेडियस क्या होती है बच्चों, बढ़ती चली जाती है। अब इसकी रेडियस इतनी बड़ी हो जाती है कि इसकी जो बॉन्ड लेंथ होती है बच्चों बहुत ज़्यादा होती है। तो मैक्सिमम बॉन्ड लेंथ, अब देखो इसकी बॉन्ड लेंथ बच्चों वेरी स्मॉल होती है, वेरी शॉर्ट होती है। अब जो फ्री रेडिकल इसको तोड़ रहा है बच्चों, ये डू नॉट डिसोसिएट, क्योंकि इसकी डिसोसिएशन एनर्जी बहुत अधिक होती है बच्चों। तो एच एफ और H B H C L के केस में बच्चों शॉर्ट, शॉर्ट बॉन्ड लेंथ होती है बच्चों, बॉन्ड लेंथ बहुत छोटी होती है, इसलिए इसकी हाई डिसोसिएशन एनर्जी होती है बच्चों। इन किसी बॉन्ड को तोड़ने के लिए एनर्जी, बॉन्ड एनर्जी कहिए बच्चों या डिसोसिएशन एनर्जी, दोनों का मतलब एक है। तो बॉन्ड डिसोसिएशन बच्चों, बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी बच्चों बहुत हाई होती है, और ये do not break by, do not break by peroxide ion या peroxide फ्री रेडिकल बच्चों। जो फ्री रेडिकल आप देख रहे हैं कोई भी कार्बनिक कंपाउंड का, जैसे बेंजीन peroxide है, वो तोड़ ही नहीं पाता बच्चों। अब पिक्चर में आती है बच्चों HBr और एच आई। आप कहेंगे सर इसका तो बॉन्ड लेंथ बहुत अधिक होता है तो देना चाहिए, बहुत आसानी से टूट जाएगा, ये क्यों नहीं देता? तो ध्यान दें बच्चों, इसके ये डिसोसिएट होता है बच्चों, लेकिन जो आयोडीन फ्री रेडिकल होता है बच्चों, ये आयोडीन फ्री रेडिकल आपस में कंबाइन करके आयोडीन बना लेते हैं बच्चों। प्रॉब्लम इसके साथ ये है एच आई के साथ, और इसके साथ प्रॉब्लम क्या है, इसे फिर टूटता ही नहीं करते हैं, और यही टूटता है, पिक्चर में आता है इसी को बच्चों, इसलिए ये आसानी से टूट भी जा सकता है और ये ब्रोमाइड फ्री आपस में मिलते भी नहीं उतनी जल्दी, ठीक है, इसलिए ये, ये तो टूटता ही नहीं है और ये बहुत आसानी से टूट जाता है। लेकिन दिक्कत इसके साथ है कि फ्री रेडिकल कंबाइन करके आयोडीन बना लेते हैं तो बचता है बच्चों यही। तो इसीलिए जो आपका Markovnikov's Rule है बच्चों, वो तो सबके लिए इसको छोड़ करके, एच एफ को छोड़ करके सभी में अप्लीकेबल होता है। लेकिन यहाँ पर बच्चों जो peroxide effect है वो केवल केवल only and only applicable for HBr, not applicable in H F, H C L और H I. In case of H F और H C L they are very short bond length, so that their bond dissociation energy are very high. It do not break by free radical. And HI easily dissociate and generate iodine free radical. These uh, iodine free radical combine to each other to forms iodine, so that it is not applicable in peroxide effect. ठीक है, तो बच्चों आज का वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करिएगा, और नहीं अच्छा लगा तो कोई बात नहीं बच्चों। हाँ, इतना ज़रूर है कि आप चेक कर लीजिएगा, अगर आपके समझ में नहीं आएगा बच्चों तो मैसेज बॉक्स में ज़रूर लिखा करिएगा कि चल सर ये चीज़ नहीं समझ में आए, तो उसको हम दूसरे वीडियो में बच्चों रिवाइज कर देते हैं। और अगर अच्छा लगे बच्चों तो मैसेज बॉक्स में लिखना अच्छा लगा या नहीं, ठीक है। तो चलिए बच्चों आज की मुलाकात यहीं तक, जय हिंद।